नमस्कार दोस्तों, एक देश जहां का के पॉप कल्चर काफी ज्यादा मशहूर है और काफी सारी चीजें, वही रिपब्लिक ऑफ कोरिया नेपालियों को टॉप प्रायोरिटी पे रखने लगा है। और पूरी बात सुनकर आप भी कहेंगे वाओ। दोस्तों, कोरिया दुनिया की मोस्ट डेवलप्ड इकोनॉमी में से एक है और नेपाल और नेपालियों को वहां प्रायोरिटी मिलना कोई छोटी बात नहीं है। हाल ही में South Korean ambassador Tae-Young Park ने नेपाल के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर से बात की काठमांडू में, क्योंकि नेपाल और साउथ कोरिया की फ्रेंडशिप के पचास साल पूरे हो गए। तभी साउथ कोरिया के एम्बेसडर ने बताया कि नेपाल और नेपाली लोग साउथ कोरिया के लिए फर्स्ट प्रिविलेज पर हैं Employment Permit System के अंडर, यानी कि साउथ कोरिया किसी और देश के मुकाबले नेपाली लोगों को कोरिया में काम करने के यानी कि ज्यादा जॉब के लिए नेपालियों को चुना जाएगा। साथ ही उन्होंने बताया कि अब हर साल दस हजार से भी ज्यादा नेपाली कोरिया जा सकते हैं जॉब्स और एम्प्लॉयमेंट के लिए। इसके अलावा एजुकेशन और उसके लिए तो अलग ही डेटा है जहां पर भी नेपाली लोग जा सकते हैं। दोस्तों इतना ही नहीं, साउथ कोरिया नेपाल के एक बहुत जबरदस्त पार्टनर के रूप में भी सामने आया है और ये शायद ही आपको पता होगा। कोरिया नेपाल के energy, health care, education, human resources, rural development sector में भी अहम डेवलपिंग पार्टनर है। हाल ही में कोरिया के साथ नेपाल ने कई सारे एम ओ यूज पर साइन किया, यानी कि बहुत सारे मसौदों पर, जिसमें infection control, quality hospital management, medical infrastructure, इन सभी पांच इंटरनेशनल कॉपरेशन पर नौ पॉइंट पाँच मिलियन रुपीस के प्रोजेक्ट पर दोनों ही देशों ने साइन किया है। तो ये भी एक एडिशनल चीज है जो कि कोरिया नेपाल में कर रहा है। और आप लोग को बता दें कि नेपाल से कोरिया काफी सारे सामान को इंपोर्ट भी करता है, यानी कि काफी ज्यादा ट्रेड भी करता है नेपाल के साथ। जैसे हिमालयन वाटर को कोरिया काफी पसंद करता है और ऐसे कई सारे प्रोडक्ट है जो कि नेपाल से कोरिया भेजे जाते हैं। तो इन सब चीजों के साथ कोरिया नेपाल में काफी ज्यादा आगे बढ़ रहा है। तो सैल्यूट करेंगे नेपाल और कोरिया की इस फ्रेंडशिप को जो कि डेवलपमेंट में आगे हेल्प कर रही है। आप लोग भी कमेंट इस पर जरूर करें, nepal korea फ्रेंडशिप। साथ ही आप लोग अपनी राय जरूर दीजिए कि आपको क्या कोरियन हेल्प पॉजिटिव लगती है और नेपाल को क्या लेनी चाहिए या नेपाल को ये कॉर्पोरेशन नहीं करने चाहिए। कमेंट जरूर करें अपने थॉट्स को और देखते रहिए ऐसे फैक्ट्स के लिए N I news with Shivam. धन्यवाद।